तो नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबके लिए लेकर आया हूँ एक बेस्ट पार्ट टाइम वर्क जो कि आप सभी लोग इस वर्क को कर सकते हो, चाहे आप स्टूडेंट हो, हाउसवाइफ हो या फिर कोई जॉब करते हो, कुछ भी हो जाए, आप इस काम को जो है घर बैठे या फिर रास्ते में चलते फिरते इस काम को कर सकते हो। हालांकि आप डेली लाइफ में इस वर्क को कर रहे हैं, लेकिन आपको ये ट्रिक जो है, इसके पीछे का जो राज है वो आपको नहीं पता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम सारा कुछ जानने वाले हैं कि इस यहाँ पर जो हमें काम किस तरह से करना है, हमें लाख रुपए यहाँ से अर्न कैसे करना है। तो इस वीडियो में सारा डिटेल्स जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो मैं हूँ देवज्योति और आप देख रहे हैं erdebnical। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आजकल भी ऐसे लोग मिलते हैं जो कि purane note पुराने कॉइन्स को इकट्ठा करना पसंद करते हैं, क्योंकि उसका जो वैल्यू है ना, अगर सपोज एक रुपये का कॉइन है, अगर वो पुराना कॉइन है तो उसका वैल्यू एक रुपये नहीं है, वो लाखों में उसका वैल्यू है। तो इसी तरह से जो है यहाँ पर नोट का भी वही सेम वैल्यू है, कॉइन्स का भी वैल्यू वही है, लाखों में बिकता है। दोस्तों अगर आपके पास अगर बीस रुपये का कॉइन है, यानी कि बीस रुपये का अगर नोट है, तो उसके पीछे का जो ट्रिक है, अगर वो ट्रिक अगर वहाँ पर देखते हो तो वो नोट जो है ना बीस रुपये नहीं, वहाँ पर लाखों में तीन से चार लाख रुपए आप उस नोट को बेच सकते हो। तो दोस्तों देखिए, आजकल के जो लोग हैं वो इकट्ठा करना तो पसंद करते हैं और वो जो सेल करते हैं ना उस नोट को, उस कॉइन्स को सेल करते हैं और लाखों में अर्न करते हैं। तो आप इस काम को जो है रास्ते में चलते फिरते या फिर फ्रेंड के साथ मिलते जुलते हो या फिर दुकान पे तो कुछ ना सामान खरीदते हो, तो वहां पर भी जो आप इस काम को कर सकते हो। अब देखिए मेरे पास एक नोट है, तो उसके पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग क्या करते हो, दुकान पे जाते हो, बीस रुपये का सामान खरीदते हो और उनके पचास रुपये देते हो, वो रिटर्न थर्टी रुपीज़ कर देता है। लेकिन वो जो थर्टी रुपीज़ करते हैं, आप बिना देखे एक बार बस देख लेते हो कि हाँ दस रुपये का नोट है और एक बीस रुपये का नोट है, थर्टी रुपीज़ हो गया, चलो पॉकेट के अंदर डाल लेते। और अगर कुछ सामान खरीदना है तो हम दूसरी दुकान पे जाते हैं और फिर वो थर्टी रुपीज़ का सामान खरीद लेते या फिर उनको दे देते, वो रख लेते, बस हो गया। तो पैसे का हम हमसे क्या मतलब है कि पैसे हमें लेना है और देना है, सामान खरीदना है और सामान बेचना है, यही हमें मतलब पता है पैसे का। लेकिन ये जो वैल्यू है, जैसे कि मेरे पास ये एक दस रुपये का नोट है, इसका जो वैल्यू है वो दस रुपये नहीं है, इसका जो वैल्यू है वो तीन लाख रुपए पर नोट है। अब मैं आपको बताऊंगा किस तरह से यहाँ पर आपको अर्न करना है। तो दोस्तों आप लोग अगर नोट ले रहे हो या फिर दुकानदार को किसी को दे रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि अपने पास जो नोट है, देखिए मेरे पास जैसे कि बीस रुपए का नोट है, तो यहाँ पर जो है आपको सिक्स डिजिट का आपको पर नंबर दिख रहा है, सामने तरफ थ्री डिजिट है, पीछे तरफ थ्री डिजिट है, ओके। सामने का तीन छोटे छोटे, पीछे का तीन बड़े बड़े। तो सामने या फिर पीछे कहीं पर भी हो, अगर सेवन एट सिक्स ये नंबर आपको अगर दिख जाए, सामने के थ्री डिजिट पे हो या फिर पीछे के थ्री डिजिट पर हो, कहीं पर भी हो सकता है, तो वो नोट को आपको नहीं देना है, वो नोट को आपको सेव करके रखना है, ठीक है, अपने पास ही रखना है, किसी को देना नहीं है। अब जैसे कि यहाँ पर देख सकती है दस रुपये का नोट है, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये जो सिक्स डिजिट का जो नंबर है, तो यहाँ पर अगर सेवन एट सिक्स रहा, जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास आ, ये वाला नोट देखिए, यहाँ पर देख सकते हो गाइस, यहाँ पर लिखा है सेवन एट फोर सामने की तरफ। अगर सेवन एट सिक्स होता ना तो इसका कीमत बीस रुपये नहीं, इसका कीमत तीन लाख से ऊपर होता। तो दोस्तों आपको सेव करना, करके रखना है। अगर किसी फ्रेंड्स को दे रहे नोट तो आपको देख के देना है, अगर अगर वहाँ पर सेवन एट सिक्स है तो आपको नहीं देना है, ओके। और फ्रेंड्स से ले रहे हो तो भी आपको देख लेना है कि वहाँ पर नंबर है या फिर नहीं है। अगर नंबर नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि नोट नहीं लेना है, लेना है, लेकिन अगर नंबर रहा तो अपने पास सेव करके रखना है। तो दोस्तों इस नोट को हम करें क्या, सेव तो हमें कर लिया, तो इस नोट को जो है आपको बेचना है। कहाँ पर बेचना है? ऑनलाइन बेचना है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक साइट बता रहा हूँ, W W W dot ebay dot com, E B A Y bay dot com. नीचे आ, लिंक दिया है, आप जाके डायरेक्ट रजिस्टर कर सकते हो, लेकिन पहले सुन लीजिए कि किस तरह से आपको रजिस्टर करना है। देखिए यहाँ पर जब साइन अप करोगे, रजिस्टर करोगे, तो आपको वहाँ पर दो ऑप्शंस दिया जाता है, एज ए बायर, दूसरा है एज ए सेलर। तो आपको रजिस्टर करना है एज ए सेलर। क्यों? क्योंकि आप इस नोट को बेच रहे हैं ना, आप थोड़ी खरीद रहे, आप तो बेच रहे हो, तो इसलिए आपको वहाँ पर रजिस्टर करना है कि एज ए सेलर करके। अब गाइस जैसे आप वहाँ पर रजिस्टर हो जाओगे तो वहाँ पर इस नोट को किस तरह से खरीदा जाता है, वहाँ पर बोलते हैं ना वो बोली लगाया जाता है। आ, जैसे कोई बोलता है कि मैं डेढ़ लाख में लूँगा, कोई दो लाख में, कोई तीन लाख में, लेकिन जो हाईएस्ट है अभी तक का जो सबसे हाईएस्ट रिकॉर्ड रहा वो तीन लाख से ऊपर रहा, यानी कि तीन लाख ही पकड़ लो। तो एक नोट जो है यहाँ पर तीन लाख रुपए बिक गया, वो सेवन एट सिक्स। अब गाइस यहाँ पर सेवन एट सिक्स ये नंबर ही क्यों, दूसरा नंबर क्यों नहीं? क्योंकि ये जो सेवन एट सिक्स है आप सभी को पता है कि जो मुसलमान जो होते हैं उनका ये एक मतलब वैल्यूएबल नंबर रहता है उनके लिए, ठीक है। सेवन एट सिक्स आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है मैं आपको बोल दे रहा हूँ। उसके साथ साथ सेवन एट सिक्स जो है उसको एक लक्की नंबर भी माना जाता है, तो वो लोग इस नोट को खरीदते हैं, तीन लाख से ऊपर इस नोट को खरीदते हैं। सेवन एट सिक्स मुसलमान का एक यानी कि पता नहीं वो एक लक्की नंबर समझते हैं, उन एक कुछ समझते हैं, जैसे भगवान को हम समझते हैं ना एक वैल्यूएबल, तो उन, उन वो लोग भी जो है इस नंबर को सेवन एट सिक्स नंबर को जो एक वैल्यू समझते हैं, यानी कि वो लकी नंबर समझते हैं, इसीलिए वो खरीदते इतने कीमत पे। तो दोस्तों आप लोगों को जो वहाँ पर रजिस्टर करना है एज ए सेलर करके, और वहाँ पर आपको बेच देना है, थ्री लाख के ऊपर भी इस नोट को जो है बेचा जाता है। अभी अगर आप खुद से रजिस्टर कर रहे हो तो ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमें रजिस्टर का प्रोसेस बताओ, इसके ऊपर एक वीडियो बनाओ, तो कमेंट सेक्शन पे आके कमेंट करो कि भाई साहब इसके ऊपर भी एक वीडियो चाहिए कि किस तरह से रजिस्टर करना है, किस तरह से सेल करना है, तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो ला दूंगा। नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा इसके ऊपर रहेगा, लेकिन उसके पहले जो है आपको एक कमेंट कर देना होगा।
और दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आए, तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर देना और आज से जो है आप इस काम को करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अब तक जो है आप इस ट्रिक को नहीं पता था, इस वीडियो को नहीं देखे तो आपको नहीं पता था और आप लोग जो है डे बाय डे पता नहीं कितने लाख रुपए जो है आप गवा चुके, लॉस कर चुके हो। तो आज का जो वीडियो देखे, वीडियो देखने के बाद आपको पूरा वीडियो समझ आया होगा और आज से जो है आप पूरे नोट पर जो है इस नंबर को देख के अपने पास सेव करके रखना है। अगर 786 है, कोई दूसरा नोट नहीं चलेगा। तो चलिए फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ एंड तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।